असलाम अलेकुम रहुत अल्लाई वरकातों दोस्तों कैसे आप सब उम्मित करता हूँ कि आप सब बहुत अच्छे से होंगे दोस्तों एक बार फिर मैं आप लोग के बीच हाजी रुवाहों को कुछ एहम जैनकारी लेकर कुछ लेटेस्ट अबडेट लेकर जो एक अच्छी खबर है एर इंडिया एक्स्प्रेस के हवाले से है तो दोस्तों वीडियो प्राइब आगे बढ़ने से पहले मैं आप से गुजारिश करूंगा कि अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं और या फिर आप पुराने हैं और अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कि कि इस खबर को जितना जल्दो आप लोग के भी शेयर कर देना चाहिए दोस्तों ये खबर जो है जो इंडिया से साओधी अरब आना चाहते हैं और वो लोग जो आकामा होल्डर हैं और वो लोग जो जिन्होंने कोरोना वेक्सिन के दोनों डोज लगवा लिए तो उनके लि भी साओधी अरब में रागे कोरोना का दोनों डोज लगवा लिए थे और या फिर वो किसी गहर मुलक में हैं और वो और ही वहा रागे साओधी अरब में आना चाहते हैं तो ये ख़़र उनके um प्रिए है जो सौदी अरब में रहकर कोरोना वेक्सीन का sonra ड़ज लगवा ली है अब वह सौदी अरब आना चाहते हैं जो छुट्ती अगे है उनका अकound कामा खत्ब नहीं हुआ हआ उनका वीज़ा एक्सपायर नहीं हुआ है और उनके पास वो प्रूफ है उन्होंने अपने तवकिल यह से अपना एहल्थ पास्पूर्ट निकाल लिया है और वोंगे पास व प्रूफ है कि उन्होंने सौधी अरभ में रहके दोनों कोरणा वेक्सिन के डोज लगवा लिय है तो अब उन लोगों को उन लोगों के लिए साओधी अरब आना काफी आसान हो गया क्योंकि एर इंडिया एक्सप्रेस ने इंडिया से साओधी के लिए टिकट बुकिंग स्टार्ट कर दिया है तो एक बहुत ही बड़ी खुसकबरी और एक काफी अच्छा अपडेट आया एर इंडिया के तरफ से कि अब वो वो परवासी मजदूर जो साओधी अरब में रहके उन्होंने कोरोना वेक्सिन के दोनों डोज लगवा लिए अब वो साओधी अरब आना चाहते हैं तो एर इंडिया एक्सप्रेस ने एनाउंस किया है कि जो लोग कोरोना वेक्सिन के द बोग आना चाहते हों जाए वो अपना टिक्ट بुक करें और आप उसी Aeronomyस से कान्तेक्ट करें जो approval हो Air India का और आप Air India के website जा सकते हैं वहां से च्षेक कर सकते हैं आप किसी बड़ी आफिस में जा कर सकते हैं कि हम कैसे टिकटक करें क्या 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 करना पड़ेगा तो दोस्तों उन सभाव उन सभी परवासी मजदूरों के लिए बहुत बड़ी खुशकबरी थी एक काफी अच्छा लेटेस न्यूज था और एंडे के टूट के हवाले से जनकारी मिला तो मैं आपके भी शेयर कर रहा हूं दोस्तों मैं एक बर फिर आप से बुजारिश करता हूं कि आगर आपको हमारी ख़बर पसंद आई हो तो आप इसे लाइक करें सब्सक्राइब करें शेयर करें और कॉमेंट करें और इन्शालला मैं फि सब्सक्राइब किसी लेटिस्ट अबडिट के साथ कुछ अच्छी खबर के साथ अगले वीडियो में आप से मिलूंगा तब तक के लिए असलाम अलेकुम